Welcome once again. Our today's topic related to post-colonial study or post-colonial literature. What is acculturation? Acculturation term जो है ये बेसिकली Sociology या कल्चर स्टडी के अंदर हम इस टर्म को पढ़ते हैं, लेकिन पोस्ट कॉलोनियल लिटरेचर का Acculturation के साथ क्या रिलेशन है उसको देखते हैं। अब Acculturation अगर हम देखें तो हमने नॉर्मली इस चीज़ को एग्जामिन किया है कि कुछ लोग होते हैं या फिर ग्रुप, कोई एक ग्रुप या कोई एक इंडिविजुअल जो अपने कल्चर को छोड़कर किसी और कल्चर के अंदर ट्रांसफॉर्म हो जाता है तो उसको हम Sociology में Acculturation कहते हैं। यानी कि ये एक ऐसा प्रोसेस है जिसके अंदर हमारी जो बिलीव्स हैं, हमारी प्रैक्टिसेस हैं, हमारी ट्रेडिशंस हैं, वो कन्वर्ट हो जाती हैं, डिस्प्लेस हो जाती हैं किसी और कल्चर के अंदर। अब इस चीज़ को हम Acculturation कहते हैं। लेकिन जो वो लोग यानी ग्रुप ऑफ पीपल या कोई इंडिविजुअल जो अपना कल्चर ट्रांसफॉर्म करता है और वो जिस कल्चर को अडॉप्ट करता है वो डोमिनेंट कल्चर होता है। फॉर इंस्टेंस अगर हम देखें तो अगर हम, हमारे कंट्री से कोई एक ऐसा पर्सन जो इंग्लैंड या यूके यूएसए जाकर वहाँ का कल्चर अडॉप्ट कर लेता है, यानी वेस्टर्न कंट्रीज़ का कोई कल्चर अडॉप्ट करता है, तो it's mean वो Acculturation करता है, उसकी कल्चरल ट्रांसफॉर्मेशन हो जाती है। अब पोस्ट कॉलोनियल स्टडी क्या इसके साथ क्या रिलेशन है? अब नॉर्मली हम देखते हैं कि जब हम कोई पोस्ट कॉलोनियल वर्क पढ़ते हैं, चाहे वो फिक्शन हो और नॉन फिक्शन, उसके अंदर हमें कुछ ऐसे करेक्टर्स दिखाए जाते हैं कि जो या तो वो कॉलोनाइज़र होते हैं या कॉलोनाइज्ड होते हैं। तो इन दोनों में से जो भी हैं वो जिस कंट्री के अंदर जाकर रहते हैं, अगर वो कॉलोनाइज़र हैं तो वो अपनी कॉलोनाइज प्लेस पर जाके जब उनके कल्चर को वो अडॉप्ट करते हैं, या फिर अगर कोई कॉलोनाइज पीपल है जो इमिग्रेंट बन जाता है, वो माइग्रेट होकर यूएसए या यूके वगैरह या किसी और भी वेस्टर्न कंट्रीज़ की तरफ मूव करता है, तो वहाँ जाके वो उन लोगों का कल्चर अडॉप्ट कर लेता है। It's mean उसकी Acculturation हो जाती है, कल्चर ट्रांसमिशन। अब इस चीज़ को हम एक नावल के थ्रू समझते हैं। बापसी सिधवा का एक नावल है एन अमेरिकन ब्रैट। अब उसके अंदर इन्होंने एक करेक्टर जो है बापसी सिधवा ने दिखाई है जिसका नाम है फ़िरोज़ा। अब सबसे पहले जो फ़िरोज़ा जब पाकिस्तान में हुआ करती थी तो वो अब उनका एक कल्चर था, वो पारसी कल्चर से बिलोंग करती थी। उसके साथ साथ उनके अंदर कुछ इस्लाम यानी कि इस्लामिक कल्चर्स के भी ट्रेड थी, क्योंकि ऑब्वियसली वो पाकिस्तान में रहती हूँ तो थोड़ा बहुत उनके अंदर इस चीज़ का, उनके अंदर एक इफ़ेक्ट था कि वो मुसलमान इस्लाम के कुछ जो फंडामेंटल्स थे उनको वो पसंद किया करती थी। लेकिन आफ्टर ऑल वो एक जो थी वो एक पारसी कम्युनिटी से बिलोंग करती थी। लेकिन उनकी मदर के कहने के बाद जब उनको अमेरिका भेजा गया कि उनको एक ब्रॉड माइंडेड पर्सनालिटी बनाया जाए, उनकी थिंकिंग जो है वो ब्रॉड की जाए। अब इस चीज़ के लिए उनको जब अमेरिका भेजा गया तो अमेरिका जाने के बाद वो अपना ही कल्चर यानी पारसी कल्चर जो था वो उसको भूल चुकी और उन्होंने वहाँ का कल्चर अडॉप्ट कर लिया। तो it's mean क्या इस नावल में हमें दिखाया है Acculturation के एक पर्सन जब अपने कल्चर को छोड़कर किसी और कल्चर के अंदर जाकर इमर्ज हो जाता है, टोटली उनके नॉर्म्स, उनके ट्रेडिशंस जो कुछ भी हैं उनको अडॉप्ट कर लेता है, यानी कि उसने क्या दिखाया, उस, उसकी कल्चर ट्रांसफॉर्मेशन हो गई।
अब इसकी एक और एग्जांपल एक पोइम है जो कि एक अफ्रीकन राइटर के थ्रू लिखी गई है, सॉन्ग ऑफ लवेनियो। अब इस पोइम के अंदर क्या दिखाया गया, हमने पहले भी इस पोइम को डिस्कस किया है जब हमने पोस्ट कॉलोनियल स्टडी का एक और कॉन्सेप्ट देखा था वर्ल्डिंग, उसके अंदर हमने उन उसको उस पर्सपेक्टिव से स्टडी किया था कि उनका माइंडसेट जो यानी कि कॉलोनाइज पीपल होते हैं, जब वो किसी और कल्चर के अंदर जाके रहते हैं तो उनको जब वो अडॉप्ट कर लेते हैं तो उनका अपने कल्चर के बारे में उनकी जो थिंकिंग होती है उसके उस स्टडी में हमने इसको देखा था। लेकिन यहाँ पर हम इसको Acculturation के पॉइंट ऑफ व्यू से देखते हैं कि इसमें जो कपल दिखाया गया है कि जिसमें एक मेल है वो किसी और कंट्री में जाता है तो वहाँ पर जाके वो उसका कल्चर अडॉप्ट कर लेता है और उसको उसका अपना कल्चर जो है वो जो है वो इन्फीरियर दिखाई देने लगता है। तो इट्स मीन कि उसकी Acculturation हो जाती है कि वो अपना कल्चर डिनाई करके किसी और कंट्री का कल्चर जो है जो उसको अपने कल्चर से ज़्यादा डोमिनेट लगता है वो उस उसको अडॉप्ट कर लेता है। आप अगर इसको अपनी रियल लाइफ के अंदर इस इस टर्म की एप्लीकेशन करना चाहें, बेसिकली कल्चर स्टडी या सोशोलॉजी की टर्म है और सोशोलॉजी सब्जेक्ट जो है वो हमारी सोसाइटी से ही रिलेटेड होता है। तो हम आज भी अपने ऐसी सोसाइटी में पर्सन देख सकते हैं कि जो अपने कल्चर को डिनाई करके किसी और कल्चर को अडॉप्ट कर लेते हैं कि उनके अकॉर्डिंग वो कल्चर ज़्यादा डोमिनेंट है, उसके फीचर्स, उसकी करैक्टरिस्टिक्स, उसके ट्रेडिशंस, उनके नॉर्म्स, उनके वैल्यूज़ वगैरह उनके कल्चर से ज़्यादा सुपीरियर हैं, तो इसलिए वो उस कल्चर को अडॉप्ट कर लेते हैं और वो वहाँ पर अपने कल्चर की Acculturation कर देते हैं।